So hello friends, welcome back to your channel. तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्लिश की सीरीज BSc Nursing Examination को लेके, और हमारा फोकस है ABVMU CET। तो ABVMU CET में 20 क्वेश्चंस इंग्लिश के आने हैं और इसमें आज हम सबसे पहला जो क्वेश्चन कवर करेंगे वो कवर करेंगे इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन का। तो सबसे पहले हम जान जाए इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन होता क्या है। इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन में होता क्या है कि एक पैराग्राफ, एक पैसेज दिया रहता है और उसके आपको पढ़ के उसको कॉम्प्रिहेंड करना है, मतलब उसके क्वेश्चंस जो आगे दिए रहते हैं उसी पैराग्राफ में उन क्वेश्चंस का आंसर हमको ढूंढना रहता है। ठीक है, जैसे हम एग्जांपल आपको दिखा रहे हैं। कॉम्प्रिहेंशन स्टार्ट करने के पहले हम जरूर कहेंगे हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दिए, क्योंकि हम लगातार अब ऐसे वीडियो आपको देने वाले हैं जिससे हमारा मोटिवेशन बना रहे। अब देखिए कॉम्प्रिहेंशन सॉल्व कैसे आप करेंगे। कॉम्प्रिहेंशन में एक पैराग्राफ दिया है और आपको उसको आंसर देना है। तो आपके पास क्या ईजी ट्रिक है कॉम्प्रिहेंशन को सॉल्व करने के लिए। देखिए पहला point, first read the questions. आप क्या कीजिए, पहले पैसेज मत पढ़िए, आप सबसे पहले क्वेश्चंस को पढ़ने की कोशिश कीजिए। फिर सेकंड है use the elimination method. Elimination method का मतलब क्या हुआ कि आप पहले देखिए कि उसमें कौन से आंसर बिल्कुल गलत है और उनको हटा दीजिए और उसके बाद सही आंसर्स में सही आंसर ढूँढने की कोशिश कीजिए। तीसरी चीज क्या है, do not try to understand everything. मतलब आप सब कुछ समझने की कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि क्या होता है पैसेज लिखा रहता है कठिन, उसमें बहुत से इंग्लिश वर्ड भी कठिन लिखे रहते हैं, तो आपको कई चीज में समझ में नहीं आएगी। तो आपको समझना सब कुछ नहीं है, बस आपको एक आइडिया डेवलप करना है कि पैसेज का रूपरेखा क्या है। इसी तरीके से आपको रीडिंग स्किल्स डेवलप करनी है और रीड फास्ट, मतलब आप शुरू से लेकर आखिरी तक जल्दी जल्दी पढ़िए और एक आइडिया डेवलप कर दिए। अगर आप बीच में कहीं अटक गए, समझने लगे तो आप परेशान हो जाएंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि आपको starting part of the passage और कंक्लूजन पार्ट, इस पे ज्यादा फोकस करना है। ठीक है, तो आपको कभी भी पैसेज मिले या पैराग्राफ मिले तो इन पांच पॉइंट्स को ध्यान रखिएगा। फ्रेंड्स देखिए ये पैसेज लिखा हुआ है। अब मैंने क्या कहा, पहले मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा। तो देखिए मैंने क्वेश्चन दिखाया है, simplest way of welding two pieces of metal, ये क्वेश्चन आ रहा है। देखिए क्वेश्चन नंबर 2 आ रहा है, unless the surfaces are clean first. Question number 3 आ रहा है, when iron is heated to about 1300 degree centigrade. Number 4 आ रहा है, the flux is used to. Question number 5 आ रहा है, for fairly thick bars of metals. तो फ्रेंड्स मैंने जब अभी आप क्वेश्चन पढ़ा तो आपको बहुत कुछ आइडिया लगा होगा कि वेल्डिंग और आयरन की बात की जा रही है, टेम्परेचर की बात की जा रही है, तो उसी रिलेटेड हमको अब सर्चिंग करनी है। तो पहले आप क्वेश्चन पढ़ के आइडिया डेवलप कर लीजिए कि क्या क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और क्या इसके आंसर हो सकते हैं। ठीक है, अब सीधे चलते हैं हम पैराग्राफ की तरफ। तो हम सारी थ्योरीज यूज करेंगे, पैराग्राफ को शुरू से आखिरी तक पढ़ेंगे। हम ये ध्यान नहीं देंगे कि हमें समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, बस हम आइडिया डेवलप करने की कोशिश करेंगे। तो पैराग्राफ में पढ़ते हैं। देखिए लिखा है, the simplest method of welding two pieces of metal together is known as pressure welding. The ends of metal are heated to a white heat. For iron the welding temperature should be 1300 degree Celsius in a flame.
At this temperature the metal become plastic. तो मैंने ये पहली लाइन पढ़ ली। अब मैंने बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया कि मैंने क्या पढ़ा है क्या नहीं पढ़ा है, बस मैंने एक आइडिया डेवलप करने की कोशिश की। यहाँ वेल्डिंग की बात हो रही है, देखिए फिर से पढ़ते हैं। The simplest method of welding two pieces of metal is known as pressure welding. अभी देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट आ रहा है, pressure welding. The ends of metal are heated, तो एंड को हीट किया जा रहा है टू अ वाइट हीट, जब तक वो सफेद ना हो जाए। फिर कह रहा है for iron the welding temperature should be around thirteen degree Celsius in a flame. कह रहा है आयरन के लिए तेरह सौ डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होना चाहिए। और कह रहा है एट दिस टेम्परेचर, मतलब तेरह सौ डिग्री सेल्सियस पे द मेटल बिकम प्लास्टिक, तो जो मेटल होगा, जो आयरन है वो प्लास्टिक बन जाता है। इतनी बात हुई। सेकंड पे आते हैं, थोड़ा टाइम लगता है इसको आपको पढ़ना पड़ता है, ठीक है, लेकिन इसमें कई क्वेश्चंस रहते हैं तो आपके कई आंसर्स भी एक साथ सॉल्व हो जाते हैं। The ends are then pressed और हैमर्ड टुगेदर, मतलब जो एंड्स होते हैं गर्म करने के बाद उनको प्रेस कर दिया जाता है या उनको हैमर करके जुगाड़ जोड़ दिया जाता है। And the joint is smooth and off, तो जॉइंट को स्मूथ कर दिया जाता है जोड़ के। Care must be taken to ensure that the surface are thoroughly clean first. अब कह रहा है केयर होना चाहिए कि सरफेस जो हमको जोड़ना है वो पहले साफ होनी चाहिए। For dirt will weaken the weld, for dirt will weaken the weld मतलब कोई फॉर लगता है, मतलब कॉमा के बाद लगा है क्योंकि, या कह सकते हैं कि डर्ट जो गंदगी होगी वो वीक कर देगा जो वेल्डिंग पोर्शन है। फिर आगे क्या बात कर रहा है, moreover the heating of iron और स्टील, अब यहाँ दो मेटल की बात हो रही है, आयरन और steel, to a high temperature, जब हम हाई टेम्परेचर पे हीट करते हैं, causes oxidation and a film of oxide is formed on the heating surface. तो ऐसा कुछ हमें क्वेश्चन नहीं मिला था, तो ऑक्साइड की फिल्म बन रही है हीटिंग सरफेस पे। For this reason, for this reason फिर देखिए बोला, इसका मतलब कुछ गड़बड़ हो रहा है इसी वजह से। फॉर दिस रीजन मतलब जब हीटिंग कर रहे हैं और जब फ्लेम ऑफ ऑक्साइड बन रही है, a flux is applied to the heated metal, एक फ्लक्स लगा दिया जाता है हीटेड। अब फ्लक्स क्या है हमें इसे ध्यान नहीं देना, बस पढ़ लेना। अब फ्लक्स इज अप्लाइड, एक फ्लक्स लगा देते हैं, ये नहीं ध्यान देना फ्लक्स क्या है। At welding heat the flux melts and the oxide particles are dissolved in it. अब ये कह रहा है जब वेल्डिंग हीट मिलती है तो फ्लक्स मेल्ट हो जाता है, फ्लक्स क्या है उससे मतलब नहीं है, और ऑक्साइड पार्टिकल जो बनते हैं वो डिसॉल्व हो जाते हैं उसमें, together with any other impurities which may be present. इसके साथ साथ अगर कोई भी इम्प्योरिटी मतलब डर्ट या कोई भी इम्प्योरिटी होगी तो ऑक्साइड पार्टिकल्स आर डिसॉल्व हो जाएंगे फ्लक्स में। फिर आगे बात कर रहा है, लास्ट लाइन है, बहुत बड़ा पैसेज नहीं आता है, लास्ट लाइन देखिए पढ़ते हैं। The metal surfaces are press together, तो सरफेस जो मेटल दो हमने जो ज्वाइन किए उनको प्रेस कर देते हैं, and the flux is squeezed out from the centre of the weld. और फिर कह रहे हैं जब फ्लक्स जो हमने लगाया था किस लिए लगाया था इसमें मतलब नहीं, फ्लक्स को स्क्वीज आउट कर देते हैं मतलब बाहर निकाल देते हैं from the centre of the weld. तो मेटल को हमने प्रेस कर दिया और फ्लक्स को हमने निकाल दिया। थोड़ा सा समझना है, बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं समझना है।
आगे कह रहा है a number of different types of weld may be used, कई तरीके की वेल्डिंग हो सकती है, but for fairly thick bars of metal, but for fairly thick bar मतलब जो मोटे मेटल के चीजें हैं, V shaped weld should be normally be employed. तो थिक बार ऑफ मेटल्स के लिए वी शेप्ड वेल्ड होना चाहिए और it is rather stronger than ordinary butt weld. तो वो जो वी शेप्ड वेल्ड है वो ऑर्डिनरी बट वेल्ड से ज्यादा स्ट्रॉन्गर होता है। ग्राफ में हमें क्या समझ में आया कि वेल्डिंग की बात हो रही है, प्रेशर वेल्डिंग की बात हो रही है, हीटिंग की बात हो रही है, आयरन का नाम लिया जा रहा है, टेम्परेचर का नाम लिया गया है, मेटल को बताया गया है, प्लास्टिक हो जाता है, और केयर की बात की जा रही है कि डर्ट होगी तो अच्छे से वेल्ड नहीं होगा, और बताया जा रहा है हीटिंग से ऑक्सीडेशन हो सकता है, ऑक्साइड फिल्म बन सकती है, और कुछ फ्लक्स नाम की चीज लगा दी जाती है और जब हीट करता है तो ऑक्साइड पार्टिकल जो बनता है वो उसी में डिजोल्व हो जाता है। और कह रहे हैं कि उसके बाद जब मेटल सरफेस को प्रेस करते हैं तो फ्लक्स को हम निकाल देते हैं। और इसी के साथ बता रहे हैं कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेल्ड हो सकते हैं, लेकिन थिक के लिए जो है हम वी शेप वेल्ड यूज करते हैं, वरना नॉर्मली हम ऑर्डिनरी वेट वेल्ड यूज करते हैं। तो ये एक छोटा सा आइडिया मैंने डेवलप किया। अब इसमें मुझे बहुत सी चीजें नहीं समझ में आई होंगी, ये चीज हमें क्वेश्चन से समझ में आएगी। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन देखिए कह रहा है the simplest way of welding two pieces of metal together is. अब ये क्वेश्चन आपको आंसर मिलेगा आपके पैसेज से। तो कह रहा है कि सबसे आसान तरीका वेल्ड करने का क्या है दो पीसेस ऑफ मेटल। अब क्या आपने पढ़ा, heating the metal, holding it in a flame, coating the metal with plastic की हैमरिंग हीटेड पीसेस। क्या कर रहा है, मेटल को हीट कर दें या उसको फ्लेम में रोके रहें, या कोट करें मेटल को प्लास्टिक से, या हैमरिंग करें। तो अगर आप पैसेज की तरफ देखिए तो कह रहा है ends of the metal are heated. तो यहाँ पे हीटिंग अगर हम करते हैं तो दो चीजें मेल्ट हो जाती है, बाकी सब चीजें कहीं भी पैसेज में डिस्क्राइब नहीं की। अपना दिमाग नहीं लगाना है हमें, हमें देखना है पैसेज में क्या आंसर दिया। तो पैसेज में हीटिंग की बात की गई है, इसलिए इसका आंसर क्या होगा, heating the metal. Question number two की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन पूछा गया unless the surfaces are clean first. तो सरफेस अगर क्लीन क्या नहीं होगा, अगर सरफेस क्लीन नहीं होगा तो प्रॉपर वेल्डिंग नहीं होगी, आपको पता है पैसेज में लिखा भी था। इसमें ऑप्शन दिया है the metal will not take white heat, metal मतलब हीट नहीं लेगा। The resulting weld will be weak, क्या वेल्ड वीक होगा। The joint will be rough, क्या जॉइंट रफ रहेगा, स्मूथ नहीं रहेगा। The metal will be less plastic, क्या मेटल लेस प्लास्टिक होगा। तो जब चीजें हमने पैसेज में पढ़ी तो पता है कि मेटल हीट भी ले लेगा और जॉइंट रफ की बात ही नहीं है इसमें, और प्लास्टिक तो वो हो ही जाता है। लेकिन जो वेल्ड बनेगा क्योंकि सरफेस क्लीन नहीं है तो इम्प्योरिटी की वजह से वीक रहेगा। तो इसका सही आंसर क्या होगा, option number two, the resulting weld will be weak. समझ में आई बात। अब क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। अब देखिए यहाँ लिखा हुआ when iron is heated to about thirteen hundred degree centigrade, जब आयरन को हम थर्टीन हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पे हीट करते हैं तो क्या होता है, ठीक है। Flame turns white to blue, Chemical reaction starts, oxide film is formed on the surface कि it turns into steel. अब देखिए इसको हम सॉल्व करेंगे एलिमिनेशन मेथड से। देखिए last option it turns into steel, तो ये तो ऑप्शन बिल्कुल गलत है, ऐसा कोई बात ही नहीं कही गई पैसेज में। फिर बात किया गया flame turns white from blue, तो फ्लेम को व्हाइट कहा गया तो ब्लू का तो कहीं नाम ही नहीं आया था पैसेज में, तो ए और डी तो हट गया। अब दो हुआ, केमिकल रिएक्शन स्टार्ट होगा कि ऑक्साइड फिल्म होगी, तो केमिकल रिएक्शन की भी बात नहीं कही गई थी, केमिकल रिएक्शन का नाम नहीं आया पैसेज में, ऑक्साइड फिल्म का नाम आया है, तो यही ऑप्शन सही होगा क्योंकि हमें पैसेज से आंसर देना है, तो इसका सही आंसर है oxide film is found on its surface. तो आपको पैसेज से आंसर देना है, अपने दिमाग से आंसर नहीं देना है अपनी तरफ से। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है the flux is used to. अब फ्लक्स का नाम आया था, ठीक है, तो फ्लक्स का नाम आप पैसेज में पढ़िए कहाँ आया था, तो क्या कह रहा है, फ्लक्स किस लिए काम आता है, make the metal plastic, metal को प्लास्टिक बनाने के लिए काम आता है, कूल द हीटेड मेटल, जो हीटेड मेटल उसको ठंडा करने के लिए, कि cover up any dirt, dirt हटाने के लिए, कि dissolve oxide and other impurities. अब देखिए ये तो बात, अब देखिए इसमें अगर एलिमिनेशन रूल लगाएं तो मेटल प्लास्टिक तो होता नहीं है, वो तो हीट से हो जाता है, कूलिंग होनी नहीं है। अब ये दो बचे, कवर अप एनी डर्ट के dissolve oxide and other impurities. तो आपको पता था कि डर्ट जो हटाने के लिए तो कहा गया था सफाई होनी चाहिए, लेकिन फ्लक्स कब ऐड किया गया था, फ्लक्स जब ऐड किया गया था तो अगर आप पैसेज की तरफ चलें, पैसेज की तरफ आप देखिए, for this reason a flux is applied at welding heat the flux melts the oxide particles are dissolve in it. तो फ्लक्स में ऑक्साइड पार्टिकल डिसॉल्व हो जा रहे हैं और इंप्योरिटीज भी हट जा रही हैं। ये क्वेश्चन नंबर फोर का जो आंसर बन रहा है dissolve oxide and other impurities आ रहा है, तो इसका क्वेश्चन नंबर फोर का answer dissolve oxide and other impurities रहेगा। समझ में आई आपको? Question number five, question number five कर रहा है for fairly thick bars of metal. तो थिक बार ऑफ मेटल का नाम आया था, ठीक है। अब यहाँ ऑप्शन क्या रहा, a V shaped weld should be used, ordinary butt weld should be used, number of different types of weld may be used, a pressure weld may be used. तो अगर आपके पास ये ऑप्शन है, आप सीधे चलिए पैसेज की तरफ जहां थिक बार ऑफ मेटल लिखा हुआ है। अब देखिए कहां पे लिखा था यहाँ पे थिक बार, देखिए यहाँ लिखा number of different types of weld may be used but for fairly thick bars of metal a V shaped weld should be employed. तो फेयरली थिक बार के लिए वी शेप्ड कह रहा है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, तो फॉर फेयरली थिक ये कह रहा है वी शेप्ड वेल्ड होगा कि ऑर्डिनरी होगा, तो ऑर्डिनरी तो होगा नहीं, नंबर ऑफ डिफरेंट टाइप्स ये भी नहीं होगा, प्रेशर वेल्ड नहीं, सादा सादा वहां लिखा हुआ है, इसलिए इसका आंसर होगा a V shaped weld should be used. तो इसका आंसर है a V shaped weld should be used. तो ये हमारे रहे पांच क्वेश्चन। तो इस तरीके से आपको पैसेज को पढ़ना है। पैसेज में पढ़ते समय आपको ध्यान रखना है कि क्वेश्चंस पहले देख लीजिए, एलिमिनेशन मेथड से गलत आंसर पहले हटा दीजिए, सब कुछ समझने की कोशिश मत कीजिए, अपने रीडिंग स्किल को फास्ट करिए और स्टार्टिंग और एंड पार्ट को समझने की कोशिश कीजिए। पैसेज में अलग अलग चीजें आ सकती हैं, इंग्लिश की भी अलग अलग चीजें आ सकती हैं, उनका ऑब्जेक्टिव रहता है कि पैसेज को आपने कितना समझा और कितना आंसर दिया।
आंसर आपको पैसेज के अंदर से ही ढूंढना है, अपना दिमाग लगा के नहीं करना है। इस तरीके से आप प्रैक्टिस कर लीजिए इस पैसेज साथ। ऐसा ही एक और वीडियो हम आपको बहुत जल्दी रिलीज करेंगे और बने रहिए हमारे चैनल के साथ, सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much and best of luck for your examination. और ये क्वेश्चन ABVMU CET में भी आ सकता है। Thank you.